Hello friends, welcome to Ekjut online classes. दोस्तों, इलेक्ट्रीशियन थ्योरी का पार्ट फर्स्ट है, जिसमें आज हम लोग देखेंगे टॉप ट्वेंटी फाइव एमसीक्यू, जो कि आने वाले सभी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होंगे। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को स्टडी रिलेटेड ग्रुप में ज़रूर शेयर करिए। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, किसी अर्ध तरंग परिशोधक की कार्य क्षमता होती है। फर्स्ट ऑप्शन लगभग पचास प्रतिशत, सेकंड ऑप्शन लगभग चालीस प्रतिशत, थर्ड ऑप्शन लगभग अस्सी प्रतिशत, फोर्थ ऑप्शन लगभग सौ प्रतिशत। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? लगभग चालीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन, अर्थिंग का अर्थिंग का उद्देश्य होता है। फर्स्ट ऑप्शन पृथ्वी से संभावित निम्न प्रतिरोध उपलब्ध कराना, सेकंड ऑप्शन पृथ्वी से संभावित उच्च प्रतिरोध उपलब्ध कराना, थर्ड ऑप्शन धनात्मक, ऋणात्मक तथा जीरो श्रेणी करंट के प्रवाह को उपलब्ध कराना, फोर्थ ऑप्शन उपरोक्त में से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, सही आंसर क्या हो जाएगा? पृथ्वी से संभावित निम्न प्रतिरोध उपलब्ध कराना। फिर अगला क्वेश्चन, बिजली घरों में किस भंडारण बैटरी का सामान्यतया प्रयोग किया जाता है? First option nickel cadmium battery, second option zinc carbon battery, third option lead का लेड अम्ल बैटरी, फोर्थ ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? लेड अम्ल बैटरी। फिर अगला क्वेश्चन, परिशोधक या रेक्टिफायर का कार्य होता है। फर्स्ट ऑप्शन है डीसी को एसी में परिवर्तित करना, सेकंड ऑप्शन है एसी को स्पंदनीय डीसी में परिवर्तित करना, थर्ड ऑप्शन है निम्न वोल्टेज एसी को उच्च वोल्टेज एसी में परिवर्तित करना, फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एसी को स्पंदनीय डीसी में परिवर्तित करना।
फिर अगला क्वेश्चन, विद्युतीय ऊर्जा का मात्रक है। फर्स्ट ऑप्शन के डब्ल्यू यानी kilowatt, second option K W H kilowatt घंटा, फिर third option K V kilo volt, fourth option K V A R kilo volt ampere resistance. तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? के डब्ल्यू एच। फिर अगला क्वेश्चन, स्थिर विद्युतीय विद्युत की एक ऐसी शाखा है जिसमें फर्स्ट ऑप्शन चालकों के बीच के अंतर में ऊर्जा के अध्ययन होता है, सेकंड ऑप्शन बचा हुआ आवेश का अध्ययन होता है, थर्ड ऑप्शन सचल आवेश का अध्ययन होता है, फोर्थ ऑप्शन आवेशित ऊर्जा का अध्ययन होता है। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बचा हुआ आवेश का अध्ययन होता है। फिर अगला क्वेश्चन, किसी परिपथ के लिए जिसमें 36 ओम के प्रतिरोधक के माध्यम से 2 एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, वोल्टेज सोर्स क्या होगी? तो बताइए दोस्त, एक दशमलव आठ वोल्ट, सेकंड ऑप्शन अठारह वोल्ट, थर्ड ऑप्शन सात दशमलव दो वोल्ट, फोर्थ ऑप्शन बहत्तर वोल्ट। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बहत्तर वोल्ट। इसमें कौन सा सूत्र लगेगा? V बराबर आई आर. फिर अगला क्वेश्चन, V और आर मान पता कर होने पर आई का सूत्र होगा। फर्स्ट ऑप्शन आई बराबर we are, second option I बराबर आर बटे भी, थर्ड ऑप्शन भी बराबर I upon R, fourth option I बराबर भी बटे आर. तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बराबर भी बटे आर. फिर अगला क्वेश्चन, पीक फैक्टर इनमें से किसका अनुपात है? First option R M S मान के साथ पीक मान का, सेकंड ऑप्शन औसत मान के साथ पीक मान का, थर्ड ऑप्शन औसत मान के साथ आर एम एस मान का, fourth option R M S मान के साथ औसत मान का। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आर एम एस मान के साथ पीक मान का। फिर अगला क्वेश्चन, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर होता है। फर्स्ट ऑप्शन छः दशमलव जीरो दो इंटू दस की पावर तेईस जूल, सेकंड ऑप्शन एक दशमलव छः गुणे दस की पावर माइनस उन्नीस जूल, फिर थर्ड ऑप्शन छः दशमलव दो पाँच गुणे दस की पावर सोलह जूल, फोर्थ ऑप्शन एक दशमलव छः छः इंटू दस की पावर माइनस चौबीस जूल। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एक दशमलव छः गुणे दस की पावर माइनस उन्नीस जूल। फिर अगला क्वेश्चन, प्रतिरोध मापा जाता है। First option henry, second option ohm, third option hertz, fourth option watt. तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ओम। फिर अगला क्वेश्चन, लेड अम्ल बैटरी चल सकती है। फर्स्ट ऑप्शन छः महीने, सेकंड ऑप्शन एक वर्ष, थर्ड ऑप्शन दो से पाँच वर्ष, फोर्थ ऑप्शन दस से पंद्रह वर्ष। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दो से पाँच वर्ष। फिर क्वेश्चन, एसी परिपथ को पावर फैक्टर बराबर है। एसी परिपथ का पावर फैक्टर बराबर होता है, क्या होता है? फर्स्ट ऑप्शन फेस कोण का टेन, फिर फिर सेकंड ऑप्शन फेस कोण का कोसाइन, फिर थर्ड ऑप्शन फेस कोण का साइन, फिर फोर्थ ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? फेस कोण का कोसाइन। फिर अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी विद्युतीय मात्रा नहीं है? First option voltage, second option current, third option दूरी, फोर्थ ऑप्शन पावर। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दूरी। फिर अगला क्वेश्चन, किसी एक बिंदु पर मिल रहे सारे करंट का योग शून्य होता है, यह किसका नियम है? फर्स्ट ऑप्शन किरचॉफ का करंट नियम, सेकंड ऑप्शन किरचॉफ का वोल्टेज नियम, थर्ड ऑप्शन ओम का नियम, फोर्थ ऑप्शन गॉस का नियम। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? किरचॉफ का करंट नियम। फिर अगला क्वेश्चन, एक 12 वोल्ट बैटरी का खुला परिपथ वोल्टेज होगा। First option 12 volt, second option 12 volt से अधिक, थर्ड ऑप्शन 12 वोल्ट से कम, फोर्थ ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। 12 वोल्ट। फिर अगला क्वेश्चन, इंट्रिंसिक अर्धचालक पदार्थ में कितने इलेक्ट्रॉन का संयोजक, संयोजकता कक्ष होता है? फर्स्ट ऑप्शन एक, सेकंड ऑप्शन दो, थर्ड ऑप्शन चार, फोर्थ ऑप्शन सिक्स। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चार। फिर अगला क्वेश्चन, प्रतिबाधा या इम्पीडेंस का मात्रक है। First option henry, second option ohm, third option hertz, fourth option mho. तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ओम। फिर अगला क्वेश्चन, प्रेरण प्रतिघात या इंडक्टिव रिएक्टेंस एक्स एल बराबर क्या होगा? First option two pi F L, second option half pi T F L, third option pi F L, फिर fourth option one by one pi F L. तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Two pi F L. फिर अगला क्वेश्चन, किसी आवेश रहित चालक के निकट चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निम्नलिखित में से किस नियम द्वारा ज्ञात करते हैं? फर्स्ट ऑप्शन फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से, सेकंड ऑप्शन दाएं हाथ के अंगूठे का नियम, थर्ड ऑप्शन फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम, फिर फोर्थ ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम से। फिर अगला क्वेश्चन देखेंगे, विद्युतीय सोल्डर मिश्रण है। फर्स्ट ऑप्शन लेड सैंतीस प्रतिशत, टिन तिरसठ परसेंट, फिर सेकंड ऑप्शन लेड पचास प्रतिशत, टिन पचास प्रतिशत, फिर अगला थर्ड ऑप्शन लेड पचास प्रतिशत, टिन सैंतीस प्रतिशत, फिर फोर्थ ऑप्शन लेड सत्तर प्रतिशत और टिन थर्टी परसेंट, तीस परसेंट। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? लेड सैंतीस प्रतिशत और टिन तिरसठ परसेंट। इसमें कभी-कभी दोस्तों आपका यहाँ पे लगभग में दिया हुआ है मान और एक्चुअली मान होता है लेड आपका फोर्टी परसेंट यानी चालीस प्रतिशत और टिन साठ प्रतिशत होता है। फिर अगला क्वेश्चन, किसी पदार्थ का प्रतिरोध निर्भर करता है। फर्स्ट ऑप्शन लंबाई पर, सेकंड ऑप्शन क्रॉस सेक्शन का क्षेत्रफल पर, थर्ड ऑप्शन पदार्थ पर, फोर्थ ऑप्शन उपरोक्त सभी। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी। फिर अगला क्वेश्चन, चार सौ यू एस म्यू एस चार सौ म्यू एस पीरियड के एक सिग्नल की आवृत्ति होती है। फर्स्ट ऑप्शन 250 हर्ट्ज, सेकंड ऑप्शन 2500 हर्ट्ज, थर्ड ऑप्शन 25000 हर्ट्ज, फोर्थ ऑप्शन 400 हर्ट्ज। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? 2500 हर्ट्ज। फिर अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें चालन बैंड संयोजकता बैंड के समीप होता है? फर्स्ट ऑप्शन अर्धचालक में, सेकंड ऑप्शन चालक में, थर्ड ऑप्शन विद्युत ऊष्मारोधी में, फिर अगला फोर्थ ऑप्शन इन सभी में दूरी एक समान होती है। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चालक में। फिर अगला क्वेश्चन देखेंगे, जब किसी इलेक्ट्रोलाइट में विद्युत धारा प्रवाहित होती है और कुछ रासायनिक क्रियाएं होती हैं तो इस विधि को क्या कहते हैं? फर्स्ट ऑप्शन प्रकाश संश्लेषण, सेकंड ऑप्शन विद्युतीय अपघटन, थर्ड ऑप्शन विद्युतीय चुंबक, फोर्थ ऑप्शन विद्युत रसायन। तो बताइए दोस्तों, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? विद्युत अपघटन। तो इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है दोस्तों। और आपको वीडियो मेरा पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।